नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Special Classes. PK Special Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, सोशल मीडिया के बाजार में फिर एक जो है सवाल उत्पन्न हो चुका है और घमासान हो चुका है, बाजार गर्म हो चुकी है। सोशल मीडिया का आप एक क्वेश्चन हमेशा देख रहे होंगे सोशल मीडिया, फेसबुक या व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे भी, कि क्या रीटाइपिंग करने वालों को फ़ायदा होगा या नहीं होगा। Allahabad high court group C का जो है, चाहे वो क्लर्क वाला टाइपिंग टेस्ट हुआ हो या तो स्टेनोग्राफर वाला टाइपिंग टेस्ट हुआ है, उसमें जो रीटाइपिंग करने के लिए बताया गया था ऑफलाइन पेपर में, तो क्या उसमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि क्या रीटाइपिंग करने वालों को फ़ायदा होगा या नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, इसमें जानते हैं कि क्या फ़ायदा होगा या नहीं। तो मैं उन कैंडिडेट से रिक्वेस्ट करता हूं जो चैनल पहली बार सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी, इसी प्रकार से उनको अपडेट मिलता रहेगा। चलिए सबसे पहले देखते हैं दोस्तों, क्या रीटाइपिंग करने वालों को फ़ायदा होगा या नहीं। इसको, इसको समझने के लिए आपको सबसे पहले यह समझना होगा कि ऑनलाइन टाइपिंग और ऑफलाइन टाइपिंग में क्या अंतर होता है। देखिए, ऑनलाइन टाइपिंग में आपको ऑन स्क्रीन जो है मिलता है पैसेज, उसी को देखकर उसी स्क्रीन के नीचे आपको टाइपिंग करना होता है, ये होगा ऑनलाइन। और ऑनलाइन में ये होता है कि आपको रीटाइपिंग नहीं करना होता है, पैसेज आते रहते हैं, आपको टाइपिंग करना होता है, यानी वर्ड आते रहते हैं, नए नए वर्ड आते रहते हैं, आपको टाइपिंग करना होता है। लेकिन ऑफलाइन में ऐसा नहीं होता है। ऑफलाइन में जो है आपको पेपर दिया जाता है, पेपर को देखकर जो पैसेज उसमें लिखा रहता है उसी को आप कंप्यूटर में लिखते हैं। उसमें एक लिमिटेड जो है वर्ड दिया जाता है, यानी कि तीन सौ वर्ड तीस डब्ल्यू पी एम का होगा तो पंद्रह सौ जो है की स्ट्रोक उसमें दिया जाता है। इसी को आपको देखकर जो है ऑन स्क्रीन पे लिखना होता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें बताया गया था allahabad high court में कि आप रीटाइपिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या रीटाइपिंग में बेनिफिट होगा या नहीं होगा। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि रीटाइपिंग में पूरा का पूरा बेनिफिट होगा। यदि आपने रीटाइपिंग किया है तो आपको स्पीड और एक्यूरेसी का फ़ायदा होगा। मैं आपको बता देता हूँ कि यदि रीटाइपिंग में मान लीजिए कि आप, आपको जो पेपर मिला, आपने पूरा सही टाइपिंग किया और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ टाइपिंग किया, तो आपका तो तीस डब्ल्यू पी एम हो गया, आपके अच्छे स्कोर हो जाएंगे, पच्चीस में से पच्चीस नंबर मिल जाएंगे। लेकिन मान लीजिए कि आपने टाइपिंग रीटाइपिंग करने में, टाइपिंग करने में आपको कुछ इशू हुआ, यानी आपने कोई वर्ड गलत लिख दिया, आपने रीटाइपिंग में रीटाइपिंग किया और रीटाइपिंग में जो भी आपने एक पे एक लाइन या दो लाइन लिखा वो सही लिखा, तो उसका जो है एक्यूरेसी आपका सही हो जाएगी। यानी कि आपका तीस डब्ल्यू पी एम हुआ, आप इकतीस डब्ल्यू पी एम, बत्तीस या तैंतीस कितने भी डब्ल्यू पी एम स्पीड करें, आपकी जो मिनिमम स्पीड ली जाएगी वो जो है एक्यूरे तीस डब्ल्यू पी एम ही ले जाएगी। लेकिन आपकी जो एक्यूरेसी वो सही हो जाएगी, क्योंकि आपने रीटाइपिंग किया है, रीटाइपिंग को भी कैलकुलेट किया जाएगा, यानी आपकी जो है एक्यूरेसी सही हो जाएगी। तो फाइनली हम लोग ये देखते हैं कि जी हाँ, फ़ायदा होगा, स्पीड और एक्यूरेसी दोनों का फ़ायदा होगा। यदि मान लीजिए आपकी एक्यूरेसी अच्छी नहीं है, आपने रीटाइपिंग दो या तीन लाइन किया है, उसकी यदि एक्यूरेसी अच्छी है तो सभी को कैलकुलेट करके जो है टाइप जो है आपको नंबर मिलेगा। जैसे कि ऑनलाइन में आपने देखा होगा कि आपने जितना भी टाइपिंग करते हैं उन सभी को जो कैलकुलेट किया जाता है उसके बाद आपको काउंटिंग होगी नंबरों की। तो इसी प्रकार ऑफलाइन में allahabad high court में भी होगा।
आपकी स्पीड और एक्यूरेसी जो है, आपने जितना भी पैरा टाइप किया है, ये चाहे या तो रीटाइपिंग किया है या आप तीन बार टाइपिंग किए हैं, उससे नहीं मतलब आपने जितना भी पैरा टाइप किया है उन सभी को कैलकुलेट किया जाएगा। और रीटाइपिंग में ये बेनिफिट होता है कि जो एक्यूरेसी थोड़ी सी लोगों की सही हो जाती है। स्पीड तो वैसे भी सही रहती है तीस इकतीस बत्तीस, लेकिन आपकी मिनिमम जो स्पीड वो तीस ही ली जाएगी, लेकिन एक्यूरेसी सही हो जाता है। वैसे आपको पता होगा कि allahabad high court में स्पीड और एक्यूरेसी दोनों को मिलाकर जो है आपको नंबर दिया जाता है, पच्चीस नंबर हिंदी और पच्चीस नंबर इंग्लिश। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह समझ आ गया होगा कि जो है रीटाइपिंग में आपको बेनिफिट मिलेगा, श्योर है मिलेगा, और आपकी स्पीड और एक्यूरेसी जो है दोनों का फ़ायदा होगा। यदि आपकी स्पीड जो है कम होगी, यदि आपने रीटाइपिंग किया है तो उसको भी कैलकुलेट करके आपकी जो है स्पीड बढ़ सकती है, एक्यूरेसी भी बढ़ सकती है। यदि आपकी एक्यूरेसी कम हुई होगी, रीटाइपिंग में अच्छे किए होंगे तो आपकी एक्यूरेसी भी बढ़ जाएगी। यानी यदि आपको पूरा निचोड़ कर देखेंगे, पूरा कहने का अर्थ यही है कि आपका जो कैलकुलेट होगा नंबर वो आपने स्क्रीन में जितना भी टाइपिंग किया है, जितना भी वर्ड आपने टाइपिंग किया है, की स्ट्रोक टाइपिंग किया है, उन सभी को जो है कैलकुलेट करके आपको नंबर मिलेगा। चाहे आप रीटाइप किए हैं या आप तीन बार चार बार जितने भी बार आप टाइप किए हैं उन सभी को कैलकुलेट करके आपको नंबर मिलेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर एक बार सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार से आपको अपडेट मिलता रहेगा। यदि कोई और आपके अंदर कंफ्यूजन है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा। रिजल्ट की बात करते हैं तो रिजल्ट में थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, रिजल्ट के लिए आप वेट कीजिए थोड़ा सा। और आपको पता होगा कि वीडियो का भी एग्जाम डेट आ गई है। आप सभी लोग जितने भी allahabad high court के भरे होंगे वो वीडियो का फॉर्म अवश्य भरे होंगे, तो आप रिजल्ट का वेट करिए, लेकिन आप साथ साथ दोस्तों आप वीडियो का भी तैयारी।